आपने ये वीडियो क्लिक किया है मतलब आपकी डिलीवरी डेट एकदम नज़दीक है, तो सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। आप जिस फेज से गुजर रहे हो मैं भी उसी फेज से गुजर रही हूँ। जिस दिन मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ उस दिन मैं थर्टी सिक्स्थ वीक pregnant हूँ और मैंने सारी तैयारियां कर ली है। मेरा हॉस्पिटल बैग बिल्कुल रेडी है। तो अगर आप कंफ्यूज्ड हो कि हॉस्पिटल बैग में क्या-क्या पैक करना चाहिए, किन-किन चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो बिल्कुल सही वीडियो आपने क्लिक किया है। मैंने पूरा रिसर्च करके अपने लिए प्लानिंग करी है और मैं आशा करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपको भी कुछ क्लैरिटी आ जाए। एनीवेज चलिए बहुत हो गई बातचीत, तो फटाफट से आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ जो होने वाली है वो होने वाला है आपका फाइल। तो जो आपका मेडिकल फाइल है उसे बिल्कुल रखना ना भूले, पर्स में कैरी करें और फाइल के अंदर आपको डाल लेना है आपके इंश्योरेंस का जो भी पेपर है। तो अगर आपको इंश्योरेंस क्लेम करने वाले हैं तो वेट मत करिए लास्ट मोमेंट का, पहले से ही प्रिंट आउट लेकर के उसी मेडिकल फाइल में डाल दीजिए। तो तीन तरीके का चीज मैं लेके जा रही हूँ। एक आप देख रहे हो एक छोटा सा डफल बैग है, ये मेरी जरूरत की चीजें इस डफल बैग में है जो कि बहुत काम आने वाली है, आगे बताऊंगी क्या क्या है। दूसरा आप जो ये वाला बैग देख रहे हो ये पूरा बेबी का बैग है, तो इसमें सारी वो चीजें हैं जो उसके काम में आने वाली है। मैंने डेडिकेट कर दिया, इसमें मैंने अपना कुछ भी नहीं रखा। और एक मैंने बैग लिया हुआ है जिसमें मेरे हस्बैंड का भी सामान है और साथ में कुछ और भी चीजें ऐसी हैं जो मुझे जरूरत पड़ेगी पर इमीडिएट नहीं, एक बारी मैं रूम में शिफ्ट हो जाऊं फिर जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले बात शुरू करते हैं इस वाले बैग से जो बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है मुझे। ये छोटू सा डफल बैग है। सबसे पहले इस बैग में एक छोटा सा मैंने रखा है पाउच और इसमें आप देख रहे हो एक हिमालय का मैंने लिप बाम रखा है और मैंने यहाँ पे एक स्ट्रेप्सिल्स रखा है सोर थ्रोट के लिए। तो ये काम आएगा मेरे को एक्टिव लेबर में। जब आप लेबर पेन में होते हो उस टाइम पे आपके होंठ बहुत सूखते रहते हैं और कई बार गले में खराश भी आ जाती है, तो उसके लिए ये दोनों हैंडी रहना बहुत ज़रूरी है। इसको आप अंडर एस्टिमेट मत करिएगा कि छोटी चीज़ है, बहुत काम में आएगी। हमें ये सब बताया गया था जब हमने लमाज सेशन किया था क्लाउड नाइन में, तभी डॉक्टर ने बोल दिया था कि इन चीज़ों की जरूरत पड़ती है, आप लेबर के टाइम पे ले आइएगा। तो हेल्प मिली थी उस सेशन से बहुत ज़्यादा। इसके अलावा देखिए मैंने लेबर के टाइम के लिए ही लिया है ये Sipper बॉटल। ये भी हमें बता दिया गया था लमाज सेशन में डॉक्टर की तरफ से कि एक आपको Sipper बॉटल साथ रखना है लेबर के टाइम पे, आपको आप बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी पानी पीने की। उसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ है वो मैंने लिया है एक डिस्पोजेबल Breast पैड्स। तो जैसा कि मैंने कहा इस बैग में मेरी सारी पर्सनल नेसेसिटीज़ वाली चीज़ें हैं, तो ये सब इसमें रख दिया है। हस्बैंड को पता है कहाँ से निकाल के देना है, तो ईजी पड़ेगा। तो एक Breast pad का पैकेट ज़रूर रख लीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे maternity ब्रास भी रखे हुए हैं, तो मैंने दो ब्रा लिया है और दोनों को मैंने इस पैकेट में डाल दिया है। उसके साथ में ना ब्रा जब आप ले रहे हो, वैसे ब्रा का मैं आपको लिंक दे दूंगी, ये फ्रंट ओपन ब्रा है, बहुत कन्वीनियंट होगा नर्सिंग करना इसके थ्रू। मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें मैंने ये आगे से ऐसे बटन है यहाँ पे जो कि ये पूरा खुल जाएगा, तो नर्स करना इसमें से आसानी हो जाएगी। और मैंने यहाँ पे एक्सटेंडर्स भी लगाए हुए हैं। कई बार क्या होता है ये टाइट लगता है ब्रा, तो extender लगा लेने से अलग से परचेस किया है, तो आपको बहुत ही आराम से ये फिट हो जाएगा। नेक्स्ट जो चीज़ है भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग मिस आउट कर जाते हैं, पर हमें बोल दिया गया था लमाज सेशन में क्लाउड नाइन के कि ये लेकर आना है लेबर के टाइम पे, और वो है ये hand held fan. Next again हमें लमाज सेशन में ही बोला गया था कि एक वाटर बैग लेकर आना है, हॉट वाटर बैग। तो लमाज सेशन बेसिकली क्लाउड नाइन में एक सेशन होता है जिसमें कि लेबर के बारे में सब कुछ बताते हैं कि क्या क्या चीज़ें उसमें होने वाली है, उसके लिए आपको प्रिपेयर करते हैं। मैंने व्लॉग बनाया है, आप चाहो तो चेक कर लेना। नेक्स्ट जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा, वो है ये डिस्पोजेबल। देखिए Evereve का मैंने लिया है period panties, मैं इसका लिंक दे दूंगी। सबसे अच्छी रिव्यूज इसी के थे। डिस्पोजेबल period panties के अलावा मैंने डिस्पोजेबल नॉर्मल पैंटीज भी रख लिया है। इसके अलावा मैंने एक ले लिया है स्कार्फ। तो डिलीवरी के बाद अगर ठंड ज़्यादा लग रही है या आपको ठंड से बचना है, वैसे बैंगलोर का जो मौसम है वो ठंड नहीं होने वाली, पर फिर भी बेटर होता है कि स्कार्फ रख लिया जाए। तो मैंने कॉटन का एक ऐसा स्टोल सा रख लिया है। इसके अलावा ले लिया है मैंने socks, which is very important. तो मैंने कुछ सॉक्स ले लिया है। अगेन डिलीवरी के बाद आपको ठंड लगेगी तो आपको पैर में पहनना हो तो आप ये पहन सकते हैं। साथ में लिया है मैंने सैनिटाइजर, ये तो ज़रूरत है ही है। एक लिया है फास्ट रिलीफ, और ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर से बात कर लीजिए कि कौन सा आपको रखना है और रख लीजिएगा ज़रूर। और वो है ये स्टूल सॉफ्टनर। नेक्स्ट जो चीज़ मैंने रखी है और जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप भी रिसर्च कर लीजिएगा, पता कर लीजिएगा कि क्या आपको ये रखने का है नहीं है, और वो है पोर्टेबल bidet. आप एक बार पढ़ लीजिए कि bidet से क्या होता है, कैसा दिखता है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसका लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये हाईली रिकमेंडेड है कि यूज़ करना चाहिए, जिससे कि इन्फेक्शन ना हो आपको और आपकी हीलिंग भी आसान हो। देखिए ऐसा यहाँ पे रहता है और ये इस तरीके से आप प्रेस कर सकते हो, इसमें बस वार्म वाटर डालना है, फिर यूज़ करना है। तो घर पे भी काम आएगा, हॉस्पिटल में भी काम आएगा दो हफ्ते तक। तो ये ज़रूर रख लीजिएगा। इसके साथ में एक ऐसा पाउच भी आता है ताकि आप इजीली कैरी कर सको। इसके अलावा आ, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, पर किसी किसी लोगों के लिए है, मेरे लिए तो है, मैं यूट्यूबर हूँ तो मैं थोड़ा सा अपने लिए मेकअप का भी सामान लेकर के जा रही हूँ, ताकि जब वहाँ से निकल रहे हो, घर आ रहे हो, you know, आप सब तैयार होते हो या कोई आपसे मिलने आता है तो आपको अच्छा लगता है। और एक चीज़ है जो ज़रूर रख लीजिएगा और वो है नेचुरल Nipple butter. तो आपको नहीं पता है कैसा होने वाला है, क्या होने वाला है, अगर आपके निपल्स क्रैक्ड हो गए या उसमें पेन है तो आपको मॉइस्चराइज करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने लिया है the moms कोका, मैं इसका लिंक आपको दे दूंगी, इसके भी बहुत अच्छे रिव्यूज थे। तो ये नेचुरल बटर जो है ये साथ में लेकर चलिए। तो मैंने कहा कि मेरे हस्बैंड रहेंगे साथ में, मैंने उनके लिए भी एक ऐसा पाउच तैयार किया है क्योंकि उन्हें भी ज़रूरत है ना चीज़ों की, तो उनके लिए भी मैंने पैक किया है। तो क्या क्या पैक किया है जो अपने हस्बैंड के लिए आप कर सकते हैं।
एक मैंने फेस वॉश पैक किया है, एक मैंने सैनिटाइज़र पैक किया है, उनके साथ में सोप पैक किया है, क्योंकि छोटा बेबी रहेगा तो आपको वहाँ पे शावर लेना रहेगा, रोज़ हाइजीन मेंटेन करनी है बेबी के अराउंड। उसके अलावा मैंने उनके लिए टूथपेस्ट और <laughs> टूथब्रश लिया है, वेरी इंपॉर्टेंट। और छोटे बेबी जब होते हैं, आई मीन आप जब न्यूबॉर्न के साथ रहोगे, पास रहोगे ना, तो आपको स्ट्रॉन्ग डीओ या परफ्यूम नहीं लगाना चाहिए। तो मैंने अपने हस्बैंड के लिए ले लिया है एक ये अंडर आर्म रोलर, क्योंकि उनको आदत है परफ्यूम डीओ लगाने की, पर वो सेफ नहीं है कुछ दिनों के लिए, तो ये रोलर वो लगाएंगे, तो ये भी मैंने लिया है। उसके अलावा मैंने उनके लिए एक टॉवेल लिया है शावर लेने के लिए। एक लिया है मैंने ये पतला सा वाला ब्लैंकेट, क्योंकि अटेंडेंट को ऑफ कोर्स कुछ देते नहीं है ब्लैंकेट वगैरह, मुझे नहीं पता, तो मैंने उनके लिए एक ब्लैंकेट ले लिया है और एक चादर भी ले लिया है। तो वहाँ पे एक्स्ट्रा बेड तो रहेगा, पर घर का चादर हो तो बेटर है, तो चादर और ये सब बेसिक चीज़ें ले ली हैं। और अगर तकिया चाहिए तो हमारी कार में रहता ही है, तो वो यूज़ कर सकते हैं। एक मैंने लिया है टिश्यू पेपर, साथ में लिया है ये प्लेट और ये ग्लास। तो अटेंडेंट का जो खाना है वो ऐसा कोई पैकेज वैकेज में नहीं है, तो जो भी है वो आपको खुद से ऑर्डर करना है। तो हॉस्पिटल का खाना अगर नहीं खाने का मन करे हस्बैंड को, तो ऑफकोर्स वो बाहर से कुछ ऑर्डर करेंगे, जोमेटो वगैरह, तो फिर खाने की दिक्कत हो जाती है, प्लेट्स की ज़रूरत है, तो इसलिए बेटर है कि प्लेट डिस्पोजेबल रखा जाए। और एक चीज़ और रख ली है, बोरोसिल का छोटा सा रखा है फ्लास्क, तो पानी गर्म करके अगर इसमें स्टोर कर दिया जाए तो आप गर्म करके पानी पी सकते हो, आप चाहो तो इसमें चाय रख सकते हो, मतलब जो भी काम में आए वो तो देखा जाएगा, पर मैंने छोटा सा एक रखा है, बहुत बड़ा नहीं लिया है, तो ये स्टोर करना और लेके जाना आसान है। और मैंने अपने हस्बैंड के लिए जो भी कपड़े पैक किए हैं वो सारे मैंने शर्ट फॉर्म में पैक करे हैं, टी शर्ट में नहीं किया है, ताकि वो स्किन टू स्किन बेबी को दे सके। अब चलिए ये हो गई सारी चीज़ें जो हस्बैंड की है और मेरे ज़रूरत की है। इसके अलावा एक होम कमिंग आउटफिट भी आप प्लान कर लीजिए, हस्बैंड के लिए, खुद के लिए और बेबी के लिए, तो वो भी अलग से मैंने प्लान कर लिया है और उसको अलग से बैग में डाल दिया है, ताकि ध्यान में रहे कि कौन सा हमें पहन के वापस आना है। और मुझे सारे गाउन्स जो है वो हॉस्पिटल से मिलने वाले हैं, वहाँ पे मुझे मेरे कपड़े पहनने की ज़रूरत नहीं है, बस जो पहन के जाऊंगी और एक पहन के आना है, बाकी जो भी स्टे होगा वहाँ पे गाउन्स वो लोग प्रोवाइड करेंगे। तो इसलिए मेरे एज सच मैंने कोई कपड़े पैक नहीं करें ज़्यादा, हस्बैंड के ही ज़्यादा किए हैं और बेबी के करें। तो चलिए अब दिखाते हैं एक्साइटिंग पार्ट कि मैंने बेबी के लिए क्या-क्या पैकिंग करी है, जो कि इस वाले सूटकेस में है। तो ये है बेबी का बैग। एक चीज़ है जो अभी भी मिसिंग है, आनी बाकी है, पर वो आ जाएगी कल तक, तो मैं उसको इसमें इंक्लूड कर दूंगी, पर इसी वीडियो में आपको मैं दिखा देती हूँ। तो बेसिकली बेबी के कपड़े रखने के लिए ना मैंने कुछ ट्रांसपेरेंट बैग्स मंगवाए हुए हैं। तो मैं क्या करूँगी, हर दिन के कपड़े ना एक एक बैग में रख के ही यहाँ पे स्टोर करूँगी। इससे क्या होगा, कन्वीनियंस हो जाएगी। मेरे हस्बैंड को भी अगर कपड़े निकाल के देने हैं नर्स को या खुद चेंज करना है, तो एक क्लियर आइडिया रहेगा कि सारी चीज़ें एक ही बैग के अंदर है। मतलब एक पाउच खोला, उसमें कपड़े भी आ जाएंगे, मिटन्स भी आ जाएगा, उसकी कैप्स भी आ जाएंगे, तो ढूंढना नहीं पड़ेगा, कंफ्यूजन नहीं होगा, सेट जो है वो बना हुआ रहेगा। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हो। तो अच्छे से उसको पैक कर लीजिए, वरना इतने छोटे छोटे चीज़ें जो है वो मैनेज करना क्योस में डिफिकल्ट हो सकता है। इस तरीके से पैक किया है, मैं आपको बताती हूँ। तो मैंने लिया है एच एन एम के सारे ही न्यूबॉर्न वाले कपड़े, क्योंकि सबसे सही साइज़ मुझे एच एन एम का ही लगा। बाकी ब्रांड्स के मुझे साइज़ जो न्यूबॉर्न के हैं वो बड़े लग रहे थे, तो इमीडिएट बेबी के लिए मुझे नहीं पता वो कितना फिट आते, तो मुझे ये बहुत ही सही लगा और मैंने सारे ही रॉम्पर्स में लिए हैं। रॉम्पर्स होने का फायदा ये है कि इसे खोलना आसान है, यहाँ पे बटन होता है तो आप खोल लोगे तो डायपर पहनाना चेंज करना इज ईजी। अगर ठंड लगेगी तो उसके लिए मैंने अलग से पजामा रखा है हर एक सेट के लिए, तो नीचे ये पजामा हम डाल सकते हैं। और भी ज़्यादा ठंड लगेगी, एक और लेयर चढ़ाना है तो मैंने वार्मर भी ले रखा है। तो सबसे पहले आ जाएगा एच एन एम का ये रॉम्पर, उसके ऊपर आ जाएगा ठंड लग रही है तो ये वाला लेयर, नीचे आ जाएगा पजामा, इसके साथ में आ जाएगा मिटन्स, कैप्स, वो तो रखना ही रखना है, सॉक्स क्योंकि बेबी को ठंड लगेगी तो वो भी रहेगा। और इस तरीके के भी मैंने सेट ले रखे हैं, देखिए ये भी बहुत प्यारा सा है। तो ये वाला एच एन एम का नहीं है, पांच मैं एच एन एम का ले जा रही हूँ, सिर्फ एक ये मैं बेबी हक का ले जा रही हूँ क्योंकि मुझे बड़ा ही क्यूट सा लगा। तो इसमें भी ऐसा ही है, ऊपर आता है ये, नीचे आता है पजामा। वैसे मैंने अलग से वीडियो बना रखा है कि बेबी के क्लोथ्स में मैंने क्या क्या शॉपिंग करी है, वो आप देखोगे तो क्लियर आपको आइडिया आएगा। ये ऊपर आ जाता है कैप और साथ में मिटन्स एंड सॉक्स, ऐसे करके हर एक कपड़े के साथ में कैप, मिटन, सॉक्स का मैंने बना दिया है और उस पैकेट में डाल दूंगी तो हस्बैंड को या नर्स को किसी को भी देना रहे तो बहुत ही आसान रहेगा, क्योंकि उस टाइम पे किसी भी तरह का केओस मैं नहीं चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ बहुत ईजिली सब कुछ हो जाए, तो वो है। और बाय the way सारी चीज़ें जो बेबी के लिए यूज़ होने वाली है सब मैंने पहले से वॉश कर लिया है, तो आपको भी पहले से वॉश कर लेना है। मैंने व्लॉग्स में शेयर किया है, अगर आपने चेक किया है तो आपको पता ही होगा। तो इस तरीके से छः सेट में लेके जा रही हूँ एंड होपफुली छः में काम हो जाना चाहिए, बाकी आगे देखा जाएगा। उसके अलावा देखिए मैंने लिया है यहाँ पे पैम्पर्स का Taped न्यू बेबी का ये डायपर। तो न्यू बॉर्न के लिए टेप डायपर ही यूज़ करना चाहिए आपको, इलास्टिक वाला नहीं यूज़ करना है। फिर मैंने ऐसा एक बैग कैरी किया हुआ है और इसमें मैंने रखी है कुछ चीज़ें जो इमीडिएट में काम आ सकती है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे रख लिया है सीटाफिल का जेंटल वाइप्स। उसके बाद मैंने यहाँ पे रखा है एवेंट का ये वाला बॉटल। तो ये सबसे अच्छा रिव्यूड बॉटल है न्यू बॉर्न के लिए, क्योंकि इसमें एंटी कॉलिक वेल्व है। बेसिकली दो होल्स होते हैं जिससे एयर पास होगा तो बेबी को कॉलिक इश्यूज नहीं आएंगे। तो बॉटल ज़रूर कैरी करिए, बिकॉज आपको नहीं पता है, आप न्यू मॉम हो तो आप ब्रेस्ट फीडिंग कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, नर्सेस कैसे हैंडल कर रहे हैं, कई बार स्टार्टिंग में वो लोग बॉटल फीड कर देते हैं, तो आप अपना रख लो, एटलीस्ट आप उनको बोल सकते हो कि मेरे पास खुद का है, आप मेरा यूज़ कर लो। और अगर नहीं यूज़ में आता है तो कोई बात नहीं है, अच्छी बात है इनफैक्ट कि आप ब्रेस्ट फीड कर पा रहे हो। तो मैंने ये तैयारी कर ली है। उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पे मलमल का ये जो आता है एक रखा हुआ है वाइप करने के लिए बर्फ। तो सबसे अच्छा होता है अगर आप मसलिन लेते हो। मैंने बेबी की सारी चीज़ें कोशिश करी है कि मसलिन में लूँ, तो मसलिन वाइप्स रखा है, बिप्स रखा है। इसके बाद मैंने लिया है ड्राई शीट्स, तो मैंने दो ड्राई शीट्स रखे हुए हैं। ऐसा है, पीछे इसके प्लास्टिक है, ये सब का मैं आपको लिंक दे दूंगी, आप चेक कर लेना अगर आपको लेना हो तो। ये देखिए ये बहुत अच्छा है, कॉटन का ऊपर दो लेयर है तो बेबी को गड़ेगा नहीं, चुभेगा नहीं और क्योंकि प्लास्टिक है तो कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। इस साइड में मैंने रखा है, जैसा कि मैंने आपको कहा कि मैं सब कुछ मसलिन में यूज़ करने वाली हूँ बेबी के लिए, तो ये देखिए ये सारे वो मसलिन की चीज़ें हैं जो मैंने परचेस करी हैं। तो यहाँ पे हैं मसलिन के स्वैडल्स, ये वाला भी मसलिन का स्वैडल, तो बेसिकली मैं दो से तीन स्वैडल लेके जा रही हूँ, बाई चांस गंदा होता है तो दूसरा होगा मेरे पास। तो मसलिन के स्वैडल्स अब बेस्ट, आप लिंक चेक करिए, बहुत ही अच्छे वाले हैं, बहुत बड़े साइज़ के हैं। उसके बाद मैंने मसलिन का एक टॉवेल भी लिया है। इसके बाद इसमें भी कुछ अगेन मसलिन के छोटे छोटे से बर्प क्लॉथ्स हैं, रुमाल साइज़ के बेसिकली, तो अगर काम आता है तो ठीक है। तो ये मैंने सारे प्लास्टिक्स में डाल के रख लिए हैं। और दो रखा है मैंने बेबी ब्लैंकेट। बेसिकली बेबी के बैग में मैं इतनी ही चीज़ें लेके जा रही हूँ, इनमें से मेरे ख्याल से काम निकल जाना चाहिए, फिंगर क्रॉस्ड। कि अब फाइनल कुछ और चीज़ें जो मुझे आपको दिखानी है, तो ये चीज़ें जो है मैंने अलग से इसलिए रखी हैं, पैक नहीं करी हैं, क्योंकि इन चीज़ों को मैं हॉस्पिटल के अंदर ले जाने वाली नहीं हूँ, गाड़ी में ही रखने वाली हूँ। और अगर ज़रूरत पड़ती है तो गाड़ी से लेकर के हम लोग आ जाएंगे, लेकर अंदर जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो क्या क्या है उसमें, तो एक मैं लेके जा रही हूँ ब्रेस्ट पंप। नेक्स्ट चीज़ जो है जो बहुत काम में आने वाली है, पर बहुत लोग हॉस्पिटल लेके नहीं जाते हैं, सोचते हैं तीन चार दिन की बात है फिर घर आके यूज़ करेंगे, पर मेरा मानना है कि जस्ट डिलीवर करने के बाद आपको नहीं पता आप पे कितने स्टिच आए हुए हैं, आप कैसे बैठोगे, आप न्यू मॉम हो, आप भी एडजस्ट कर रहे हो, तो बेटर है कि आप ये ले जाए और गाड़ी में रख दे। ज़रूरत नहीं महसूस होती है तो लाने की ज़रूरत नहीं है रूम पे। तो बेसिकली ये क्या है, Feeding pillow है, ऐसे करके आपको कर देना है। देखिए यहाँ पे एक बेल्ट भी दिया हुआ है, बेबी के लिए छोटा सा पिलो भी दिया हुआ है, तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा आराम होगा। इसके अलावा एक चीज़ है जिसकी अवेयरनेस बहुत कम है लोगों में, पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है ये Donut pillow. तो इसमें आपको बैठना है बेसिकली, बहुत आपको आराम मिलेगा अगर आपके स्टिचेस आए हुए हैं या फिर टेयर हो गया है या बैठने में तकलीफ हो रही है, तो ये आपको हॉस्पिटल से ही बैठने में इसमें आराम हो जाएगा। फिर घर आके भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये यहाँ पे जिप है, ओपन हो जाएगा, आप इसको वॉश कर सकते हो। लास्ट चीज़ जो है वो शायद ज़रूरत नहीं पड़ सकती है या पड़ भी सकती है, डिपेंड करता है आपके हॉस्पिटल के पैकेज में। तो एक बार ही बात कर लीजिएगा, कई हॉस्पिटल में ये फ्री में देते हैं एज अ गिफ्ट, पैकेज में रहता है, और कई जगह नहीं भी देते हैं। तो नहीं देते हैं अगर तो फिर ले लीजिए। और वो है बेबी के लिए ये कैरियर बैग। ये इतनी चीज़ें हैं जो मैंने सोच रखी है। कुछ चीज़ें आपको लगी होंगी ज़्यादा फिजूल की, कुछ लगी होंगी परफेक्ट है, पर जैसा कि मैंने कहा मैं और मेरे हस्बैंड ही मैनेज करने वाले हैं, तो हमें पूरा सोचना है आगे का पीछे का। घर से भी हॉस्पिटल दूर है, आने का वापस चार दिन से पहले कोई चांस नहीं है, तो इसीलिए सारी तैयारियां हमने कर ली हैं। जिसे ज़रूरत पड़ेगा मैं आने के बाद आपको व्लॉग में बताऊंगी कि हाँ ये ज़रूरत पड़ा है इसका, इसका ज़रूरत नहीं पड़ा है। टेंशन मत लीजिए कि दो सूटकेस लेके जा रहा हूँ या दो बैग लेके जा रही हूँ तो लोग क्या सोचेंगे, कोई पिकनिक पे थोड़ी जा रहे हैं। आपको लोगों का नहीं सोचना है, आपको आपके कन्वीनियंस का सोचना है, आपको ऑर्गेनाइज करके चीज़ें चलनी है ताकि हस्बैंड को ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो और अच्छे से मैनेज करके चलना है, क्योंकि आफ्टर ऑल आप चाहते हो कि ये जो चार पाँच दिन का प्रोसेस है ये स्मूथ जाए। तो टेंशन मत लीजिए, लगे अगर वेकेशन पे जा रहे हैं दो बैग लेकर के तो रखने दीजिए, पर काम आपके ज़रूर आएगा।
चलिए इसी के साथ मैं आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो। Wish you all happy delivery. Link सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जो भी चाहिए होगा चेक कर लीजिएगा। फिलहाल चलिए मैं मिलती हूँ आपसे अगली बार, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए और मेरे वीडियोस को देखते रहिए। Bye bye.